श्री शिवाय नमस्तुभ्य। नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे March के माह में, फागुन के माह में त्रयोदशी का जो व्रत रखा जाएगा, उसकी तिथियाँ क्या होंगी, वार क्या होगा, पूजा का मुहूर्त क्या होगा, पूजा की विधियाँ क्या होंगी और किन किन बातों का हमें विशेष तौर पे ध्यान रखना चाहिए ताकि इस व्रत को करके, इस पूजन पाठ को करके संपूर्ण सुख और समृद्धि की आपको प्राप्ति हो। जो भक्तगण व्रत नहीं रख पाएँगे या नहीं रखना चाहते हैं, उन सभी के लिए नियम क्या होगा वह भी आज के इस वीडियो में हम जानेंगे। आइए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे और आप सभी के उत्तम भविष्य की कामना करते हुए आज का ये वीडियो स्टार्ट करती हूँ। भगवान शिव को त्रयोदशी का व्रत अत्यधिक प्रिय माना जाता है। हर माह में दो त्रयोदशी का व्रत होता है, एक शुक्ल पक्ष में और एक कृष्ण पक्ष में। और इस तरह हम देखते हैं तो पूरे वर्ष भर 24 त्रयोदशी तिथि होती है, जो कि महादेव जी की पूजा और आराधना को समर्पित होती है। इस दिन देवों को देव महादेव की पूजा अर्चना करने से व्यक्ति के जीवन में इतने बदलाव आते हैं जिसे मैं भी शब्दों में नहीं बयां कर सकती हूँ। मनुष्य के संपूर्ण मनोरथ सिद्ध होते हैं, सुख और समृद्धि का आशीर्वाद प्राप्त होता है। साल 2024 में फागुन माह में पड़ने वाली त्रयोदशी तिथि जो है बहुत ही शुभ है और कई सारे संयोग की वजह से इस दिन का महत्व और अधिक हो रहा है। वैसे तो भगवान शिव और माँ पार्वती की पूजा अर्चना पूरे सालों भर हम करते हैं ताकि महादेव की कृपा और माँ पार्वती की कृपा सभी भक्तों पर रहे। ऐसा करने से व्यक्ति के जीवन में तो परेशानियाँ आती नहीं हैं और यदि आती हैं तो उसका निवारण भी तुरंत मिल जाता है। आज हम जानते हैं कि साल 2024 की फागुन माह में पड़ने वाली त्रयोदशी तिथि के बारे में। फागुन के माह में कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी 8 March को है। इस साल बहुत ही शुभ योग का निर्माण हो रहा है क्योंकि साल 2024 में महाशिवरात्रि और प्रदोष का व्रत दोनों ही एक ही तिथियों को हो रहा है और दोनों ही पर्व भगवान भोलेनाथ को समर्पित होती है। यह दोनों ही पर्व बहुत ही शुभ होती है और इस मौके को तो किसी भी भक्तगण को हाथों से बिल्कुल जाने नहीं देना चाहिए।
फागुन के माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि पर महाशिवरात्रि का व्रत रखा जाता है। लेकिन इस बार तिथियों का संयोग कुछ ऐसा है कि फागुन की त्रयोदशी तिथि और महाशिवरात्रि की पूजा का निशिता मुहूर्त एक ही दिन बन रही है। ऐसे में इस बार व्रत से आपको दोगुने लाभ की प्राप्ति होगी। आइए हम जानते हैं फागुन माह में पड़ने वाले तिथि के और व्रत के बारे में। फागुन माह के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि 8 March को होगी, दिन शुक्रवार होगा। शुक्रवार का दिन माँ लक्ष्मी का दिन भी होता है। जो त्रयोदशी तिथि शुक्रवार की होती है, यानी कि जो प्रदोष का व्रत है शुक्रवार को पड़ता है, उसे शुक्र प्रदोष व्रत के नाम से जानते हैं। और इस दिन आराधना करने से सुख सौभाग्य की प्राप्ति होती है। दाम्पत्य जीवन में ढेर सारा प्यार स्नेह बढ़ता है। वैवाहिक रिश्ते जो होते हैं बहुत ही मजबूत होते हैं। 8 March को ही यह आरंभ हो जाएगा। देर रात्रि एक बजकर के उन्नीस मिनट से लेकर के 8 March को ही रात्रि नौ बजकर के संतावन मिनट तक ही ये मान्य होने वाला है। 8 March को रात्रि नौ बजकर के संतावन मिनट के बाद महाशिवरात्रि की चतुर्दशी तिथि आरंभ हो जाएगी और प्रदोष काल की पूजा मुहूर्त का जो है वह 8 March ही होगा, क्योंकि इसी दिन प्रदोष का व्रत होगा। शुक्रवार को पड़ने की वजह से इसे शुक्र प्रदोष तो कहते ही है। अब जान लेते हैं उस दिन पूजा का जो शुभ मुहूर्त क्या है। दोस्तों, महादेव की पूजा प्रदोष काल में की जाती है और इसका फल कई गुना ज़्यादा होता है, इसलिए प्रदोष काल का समय हमें जानना चाहिए। 8 March को जो पूजा का शुभ मुहूर्त है वह संध्याकालीन छह बजकर के पच्चीस मिनट से लेकर के रात्रि आठ बजकर के बावन मिनट तक का है। तो इस दौरान आपको पूजा पाठ अच्छी प्रकार से संपन्न करना है, महादेव जी को प्रसन्न करना है। अब हम जान लेते हैं कि प्रदोष की पूजा का किस प्रकार से विधि हमको संपन्न करना है। दोस्तों, प्रदोष की पूजा 8 March को है, तो एक दिन पहले ही नहाए खाए यानी कि व्रत का अनुष्ठान जो हम लेते हैं वो एक दिन पूर्व ही लेते हैं। दिन बृहस्पतिवार उस दिन हो रही है। संपूर्ण विधियों का ध्यान रखते हुए स्नान करें, शुद्ध और सात्विक भोजन को ग्रहण करें, महादेव जी के नामों का स्मरण करें। प्रदोष वाले दिन यानी कि त्रयोदशी तिथि को 8 March को सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठकर के स्नान आदि करें, महादेव जी के मंत्रों का ध्यान करें, मानसिक तौर पे आप ध्यान जप करें और उसके बाद जब सूर्योदय का समय हो उस समय उगते सूर्य को, सूर्य नारायण को जल अर्पण करें। अपने घर के देव स्थान में घी का दीपक जलाएं या फिर तिल के तेल का दीपक जलाएं। महादेव जी के समक्ष सबसे पहले व्रत का संकल्प लें। अब संपूर्ण दिन आपको जो है इस बात का ध्यान रखना है कि महादेव जी के नामों का स्मरण करें, जागरण करें, कीर्तन करें। दिन में शयन बिल्कुल नहीं करना है, यह विशेष तौर पे ध्यान रखें। यदि आप निराहार रह सकते हैं तो यह बहुत ही उत्तम है। यदि आप अन्न जल दोनों का त्याग कर सकते हैं, यानी कि फलाहार भी नहीं और जल भी नहीं, तो और उत्तम है। लेकिन यदि आपकी शारीरिक अवस्था कुछ ऐसी है कि आपको मेडिसिन लेनी पड़ रही है, औषधियाँ लेनी पड़ती हैं, तब आप ऐसे में ग्रहण कर सकते हैं। फल फूल खा करके ही आप अपने व्रत को पूर्ण करने की कोशिश करें। संध्याकालीन को पार्थिव शिवलिंग बना करके पूजन घर में कर सकते हैं अथवा शिवालय चले जाएं, वहां पर महादेव जी को विभिन्न विभिन्न प्रकार के चीज़ों से अभिषेक करें। जल, दूध, दही, घी, शक्कर, शहद, पंचामृत, एक के यानी कि गन्ने के रस से, आंवले के रस से, तो इस प्रकार से आप अभिषेक करें, क्योंकि भगवान शिव की पूजा में अभिषेक का विशेष महत्व होता है। पूजा पाठ अच्छी प्रकार से अभिषेक करने के बाद उन्हें आप जनेऊ वस्त्र समर्पित करें। उसके बाद एक मुट्ठी काले तिल जरूर समर्पित करना है। एक मुट्ठी साबुत चावल के दाने समर्पित करने हैं। यदि एक मुट्ठी साबुत ना हो पाए तब ग्यारह, इक्कीस या फिर इक्यावन इस प्रकार से चावल के दाने आपको समर्पित करने हैं। महादेव जी के मंत्रों का ध्यान करना है और हर एक चावल को के जो दाने आप समर्पित करें उनके मंत्रों का ध्यान करते हुए समर्पित करें। निश्चय ही लक्ष्मी की प्राप्ति इससे होती है, धन धान्य में बढ़ोतरी होती है। इसके पश्चात धूप, दीप, अष्टगंध समर्पित करें। हाथों में पुष्प लेकर के त्रयोदशी व्रत की कथा का श्रवण अवश्य करें। वैसे तो कथा दोनों ही समय सुनना चाहिए, लेकिन संध्या काल में तो अवश्य ही सुनना चाहिए। अब आरती करें, क्षमा याचना करें। दूसरे दिन आपको सबसे पहले व्रत का पारण करने से पूर्व याद रखना है कि उचित योग्य जो व्यक्ति है उन्हें कुछ न कुछ अन्न का दान जरूर करना चाहिए। ऐसा करने से अनंत कोटि गुना फल की प्राप्ति होती है। उम्मीद करती हूँ आज का ये वीडियो आप सभी को बहुत अधिक पसंद आया होगा। वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो, हेल्पफुल लगता हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर करें। कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव लिखना बिल्कुल ना भूलें। अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ हम फिर से मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।